हेलो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में स्वागत है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम टेप ड्रिल साइज निकालना सीखेंगे मैट्रिक थ्रेड का। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट्स कर दो फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको टेप ड्रिल साइज का मैट्रिक थ्रेड के लिए फार्मूला भी फार्मूले के थ्रू निकालना सिखाऊंगा कि कैसे निकालते हैं फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, साइज निकालने की ज़रूरत इसलिए हमें पड़ती है क्योंकि हमारे पास ऐसे कई सारे बोल्ट हैं जिसे हमें होल में टाइट करना पड़ता है और होल में थ्रेड होना ज़रूरी है फ्रेंड्स इसके लिए।
यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो विवेक पाल टेक्निकल चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल का बटन दबाना न भूलें ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन हमारे चैनल का आपको मिले।
तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि, कि होल में थ्रेड बनाने की प्रक्रिया को टैपिंग कहा जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, और जैसा कि आपको दिख रहा है ये इमेज में एक टैप है हमारे पास जिसकी हेल्प से हम थ्रेड बनाते हैं। क्या होता है कि हमारे पास कई सारे के बोल्ट होते हैं, बोल्ट में थ्रेड होता है और, और बोल्ट को हमें किसी भी होल में टाइट करना होता है तो उसमें हमें होल में थ्रेड बनाना ज़रूरी होता है, इसलिए हम उसमें टैपिंग करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जो ड्रिल होल का साइज होता है वो टेप होल के कोर डायमीटर के बराबर होता है। जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा है, है जो माइनर डायमीटर होता है फ्रेंड्स वही हमारा कोर डायमीटर होता है। ठीक है, जो आपको राइट साइड आपको मेजर डायमीटर दिख रहा है और जो लेफ्ट साइड है वो फ्रेंड्स वो आपको माइनर डायमीटर दिख रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, आप हम हम फार्मूला की बात करें तो टेप ड्रिल साइज का जो फार्मूला होता है, tap drill size equal to major diameter of thread minus pitch of the thread. ठीक है, जो पिच होता है वह दो कंसेक्यूटिव थ्रेड के बीच का डिस्टेंस होता है और जो पिच होता है उसको आपको नापना है तो वह टू टाइम्स डेप्थ होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यदि आप मेजर डायमीटर से पिच को आप माइनस कर दो तो आपका टैप ड्रिल साइज आपको निकल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसको हम एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। यदि आपको चार एम एम का टैप चलाना है तो उसमें 3.3 का आपको ड्रिल करना पड़ेगा। यदि आपको पाँच एम एम का टैप चलाना है तो उसमें 4.2 का ड्रिल करना है, छः एम एम के लिए आपको 5 का ड्रिल करना है और सात एम एम टैप के लिए 6 का ड्रिल करना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब उसी तरह से आपको यदि आठ एम एम का टैप चलाना है तो 6.75 का ड्रिल करना है और यदि नौ एम एम का टैप चलाना है तो उसमें आपको 7.75 का ड्रिल करना है। यदि आपको 10 एम एम का टैप चलाना है तो उसमें आपको 8.5 का ड्रिल करना है और 14 एम एम का करना है तो, तो, तो आपको 12 का ड्रिल करना पड़ेगा। 16 के लिए इसी तरह से कई सारे हमारे पास फ्रेंड्स एक चार्ट है, आप इस चार्ट को देख लो, याद कर लो और उसी चार्ट की सहायता से आपको जितने साइज का आपको टैप चलाना है, ड्रिल चलाना है, आप चला सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, यह आपको आसानी से नेट पे अवेलेबल है friends. Friends thread coarse thread होता है फाइन थ्रेड, तो जनरली हम कोर्स थ्रेड यूज करते हैं अपने बोल्ट के लिए, ठीक है। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट्स कर दो फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के बीच शेयर करो ताकि और सारे लोगों को इसके बारे में। आज के वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।